Hlo Dosto, welcome to daily one question practice series for CSIR NET LIFESCIENCE 2023। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज की इस वीडियो में हम कौन से क्वेश्चन को प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो देखिएगा आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन हमारे सामने है वो आया है प्लांट फिजियोलॉजी से और टॉपिक है हमारा नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म। तो क्वेश्चन दिया हुआ है following are certain statement regarding the nitrogen uptake and assimilation by plant. यानी प्लांट के अंदर नाइट्रोजन को किस फॉर्म में अपटेक किया जाता है और किस फॉर्म में एसिमिलेट किया जाता है, उसके रिगार्ड में आपको यहाँ पर चार स्टेटमेंट देके रखी है और पूछा है कौन कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एटमॉस्फेयर के अंदर जो नाइट्रोजन होती है उसको प्लांट डायरेक्टली इस्तेमाल नहीं कर सकते अपने यूज के लिए। तो पहले उस एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को कन्वर्ट करना पड़ता है उस फॉर्म में जिस फॉर्म में प्लांट उसको एब्जॉर्ब कर सके। तो कुछ बैक्टीरिया होते हैं जो कि सोइल में प्रेजेंट होते हैं या फिर कभी कभी वो प्लांट के साथ में एसोसिएट भी हो जाते हैं और एसोसिएट करके वो उस नाइट्रोजन को कन्वर्ट कर देते हैं नाइट्रेट में या फिर अमोनिया में, क्योंकि नाइट्रेट में और अमोनिया फॉर्म में ही प्लांट नाइट्रोजन को अपटेक करते हैं, लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला स्टेटमेंट जो हमें दिया हुआ है वो है कि plant roots can take up nitrogen in the form of NO3 negative यानी नाइट्रेट और NH4 positive यानी कि अमोनियम आयन। तो ये बात बिल्कुल सही है, मैंने आपको अभी बताया है कि प्लांट की जो रूट होती है वो नाइट्रोजन को अपटेक करती है in the form of nitrate, nitrate या फिर अमोनिया। ठीक है, सेकंड में लिखा है कि ammonia take, taken up by plant can be directly assimilate into the amino acids. ये बात भी बिल्कुल सही है कि अगर प्लांट अमोनियम आयन की फॉर्म में नाइट्रोजन को अपटेक करते हैं तो फिर वो फर्दर से किसी चीज में कन्वर्ट नहीं करते, डायरेक्टली एसिमिलेट कर देते हैं अमाइनो एसिड्स में, यानी उसका यूज कर लेते हैं अमाइनो एसिड की फॉर्मेशन के लिए। लेकिन अगर नाइट्रेट की फॉर्म में लेते हैं, हमने पढ़ा ना कि दो फॉर्म होती है, तो अगर अमोनियम आयन की फॉर्म में लिया है तो डायरेक्टली एसिमिलेशन हो जाता है, लेकिन अगर नाइट्रेट की फॉर्म में लेते हैं तो पहले कन्वर्ट किया जाता है उसको अमोनियम आयन में और फिर किया जाता है एसिमिलेट इन अमाइनो एसिड। लेकिन अगर डायरेक्टली NH4 को ही लिया है तो यहां एसिमिलेशन हो जाएगा, ये बात भी बिल्कुल सही है। तो ए भी सही है और बी भी सही है। सी में लिखा है कि amino acids are synthesized exclusively in the plastid and chloroplast of root and leaves respectively, यानी कि रूट के प्लास्टिड में बनता है अमाइनो एसिड और लीफ की बनता है क्लोरोप्लास्ट में, और हमेशा ऐसा ही होता है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं है। लीफ में और रूट में फॉर्म होता है, स्टेम में भी फॉर्म हो सकता है अमाइनो एसिड, ऐसा जरूरी नहीं है कि रूट में और लीफ में ही होता है। लेकिन यहां लिखा है कि हमेशा ही कैसा होता है कि रूट के प्लास्टिड में बनता है और लीफ के क्लोरोप्लास्ट में बनता है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत हो जाएगा। ठीक है, डी में लिखा है NO3 negative can be store in the vacuole of both root and leaves. तो हम सभी को पता है कि वैक्यूल क्या होता है, store room of the cell होता है। सेल के पास जो भी एक्स्ट्रा है उसे वो वैक्यूल के अंदर स्टोर कर देता है। तो यहां पर भी सेम ऐसा ही होता है कि प्लांट के पास अगर NO3 नेगेटिव एक्स्ट्रा हो जाता है तो सबसे पहले वो लीफ के पास जाएगा। अब लीफ के पास जितने भी रिक्वायरमेंट थी वो सब फुलफिल हो गई है नाइट्रेट की, अभी भी उसके पास अगर एक्स्ट्रा होता है तो वो अपने वैक्यूल में स्टोर कर लेता है, क्योंकि लीफ को, प्लांट को पता है कि ये एक ऐसी चीज है जिसको मैं डायरेक्टली सिंथेसाइज नहीं कर सकता, मुझे दूसरों पर डिपेंड रहना पड़ता है। तो जब कभी भी उसे एक्स्ट्रा मिलता है तो वो यूज तो कर लेता है, उसके बाद वैक्यूल में भी स्टोर कर लेता है। ऐसा ही होता है रूट के साथ में कि लीफ की अगर रिक्वायरमेंट भी फुलफिल हो गई है और उसने अपने वैक्यूल में भी स्टोर कर लिया है, उसके बाद भी अगर नाइट्रेट बचता है तो जो रूट होती है वो अपने वैक्यूल में उनको स्टोर कर लेती है। तो ऐसा बिल्कुल होता है कि ये जो नाइट्रेट है ये वैक्यूल में स्टोर हो सकता है, किसके, लीफ के भी और रूट के भी। तो देखो जैसे यहाँ पर मैंने बताया भी है कि जो प्लांट होते हैं वो एब्जॉर्ब करते हैं नाइट्रोजन को from the soil in the form of nitrate यानी NO3 नेगेटिव और अमोनियम आयन यानी NH4 पॉजिटिव। तो इन दोनों फॉर्म में ही प्लांट नाइट्रोजन को अपटेक करता है। सेकंड में जो NH4 पॉजिटिव है उसको अगर प्लांट लेता है तो वो डायरेक्टली एसिमिलेट कर सकता है अमाइनो एसिड्स में, ठीक है। और थर्ड में लिखा है कि ये है प्लांट का सेल का वैक्यूल और वैक्यूल के अंदर नाइट्रेट को सेव किया जा सकता है, स्टोर किया जा सकता है। वो वैक्यूल चाहे रूट का हो चाहे लीफ का हो, दोनों में नाइट्रेट को स्टोर किया जा सकता है अगर वो एक्स्ट्रा है। तो यहां पर हमारा ए सही है, बी सही है और डी सही है, सी गलत है। सी अगर गलत है तो देखो फर्स्ट भी चला गया, सेकंड भी और फोर्थ भी। हमारे पास आंसर आया है हमारा थर्ड ऑप्शन, ठीक है। तो क्वेश्चन हमने सोल्व कर लिया है। अभी भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर देना। Thank you.